अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये देखिए आज आप लोग को हम बेडशीट डिज़ाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं। आप इसे baby bedsheet, pillow cover, cushion cover, single, double कुछ भी बना सकते हैं। देखिए मैंने दो कलर का कपड़ा लिया है, अपने हिसाब से कोई भी कलर ले सकते हैं। ये हमने लिया है येलो लिया है, ब्लैक लिया है। ये ब्लैक वाला हमने तीन पीस लिया है, येलो वाला हमने दो पीस लिया है और ये वाला हमने आठ पीस लिया है, ये भी हमने आठ पीस लिया है। अब आप लोग को इसका मेजरमेंट नाम के दिखा दे रही हूँ, लंबाई चौड़ाई। ये देखिए जो हमारा बड़ा वाला पीस है, ये वाला ब्लैक वाला, ये हमने पाँच पीस, पाँच इंच चौड़ाई और लंबाई में भी हमने पाँच इंच, फाइव इंच लंबाई, ये देखिए इस तरीके से है। और जो हमारा येलो वाला पीस है ये भी पाँच इंच देखिए लंबाई में है और पाँच इंच चौड़ाई में है, देखिए इस तरीके से है। और ये जो हमारा छोटा वाला पीस है येलो वाला, ये हमारा तीन इंच चौड़ाई और तीन इंच लंबाई। ब्लैक वाला भी तीन इंच लंबाई है और तीन इंच चौड़ाई। ये चारों तरफ से बराबर है। ये देखिए, ये देखिए हमने दो पीस हमें ये वाला लेना है और दो पीस हमने ये वाला लेना है और इसको हम साइड में कर दे रहे हैं। देखिए ये वाला पीस, और हम आप लोग को बता दें इनको हम अच्छे तरीके से इस तरीके से हम रख कर बराबर कर कर देखिए इसको हम कटिंग कर लेंगे यहाँ यहाँ कॉर्नर से लेकर इस कॉर्नर तक। देखिए इस इस तरीके से। और ये हम ब्लैक वाला पीस इसको भी हम इसी तरीके से लेंगे। देखिए देखिए इस तरीके से हम इसको भी लेंगे। और ये जो हमारा छोटा छोटा वाला पीस है हम आप लोग को दिखा देने, एक पीस हम ये देखिए ये रखेंगे, एक पीस हम येलो वाला लेंगे और एक पीस हम ब्लैक लेंगे। इसी तरीके से हम पूरे पीस की सिलाई करेंगे। देखिए एक हम येलो लेकर एक ब्लैक, देखिए हम एक येलो लेंगे और एक ब्लैक लेंगे। इसी तरीके से रखकर हम पूरे पीसेस की सिलाई लगाएंगे। एक एक येलो एक ब्लैक, पूरा जो हमारा छोटा वाला पीस है एट पीस हमने लिया था उसको पूरी को हम सिलाई लगाएंगे एक एक कर कर। देखिए इस तरीके से। देखिए हमने सारे पीस की सिलाई इसी तरीके से हमने लगा लिया है। देखिए एक हमने लिया है ब्लैक और एक लिया है येलो और इसकी कटिंग कर देंगे। देखिए इस तरीके से। और ये देखिए इसकी कटिंग करने के बाद ये देखिए येलो वाला ब्लैक पे रहना चाहिए और ब्लैक वाला येलो पे रहना चाहिए। और इसी तरीके से हम एक एक पीस लेकर हम इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। देखिए एक एक पीस हम कर कर पूरे पीस की सिलाई लगाएंगे।
देखिए अच्छे तरीके से हम बराबर पकड़ कर सिलाई लगाएंगे पीसेस की। देखिए हमने पूरे पीसेस की सिलाई लगा लिया है, इस तरीके से हमने लगा लिया है। और हम ये वाला जो हमारा पीस हमने कट किया था, एक हम येलो लेंगे, एक ब्लैक लेंगे। इसी तरीके से अच्छे तरीके से बराबर कर कर हम पूरे पीसेस की सिलाई लगा देंगे। जितने पीस की हमने कटिंग कर लिया है उतने पीसेस की हम सिलाई लगाएंगे एक एक कर कर। ये देखिए एक ब्लैक लेंगे और एक हम येलो लेंगे और इसके ऊपर अच्छे तरीके से हम रख कर येलो के ऊपर ब्लैक वाला पीस रख कर सिलाई लगाएंगे। आप लोग जब पूरा वीडियो देखेंगे तभी आप लोग के समझ में आएगा डिज़ाइन। आधा ही वीडियो देखते हैं तो इसीलिए आप लोग हमसे पूछते, मैसेज करने पूछने लगते हैं ये कैसे हुआ वो कैसे हुआ। जब आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आप खुद ही समझ में आ जाएगा। हम आप लोग को कोशिश करते हैं कि अच्छे अच्छे तरीके से बताने की कोशिश करते हैं कि आप लोग के समझ में आ जाए। ये देखिए एक एक हम पीसेस को, ये हमने सारे पीसेस को सिलाई कर लिया है। इसी तरीके से एक ब्लैक लेकर और एक येलो लेकर, ये देखिए इसी तरीके से ये देखिए हमने सिल लिया है इसके। और ये जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है ना उसको हम कटिंग करके निकाल देंगे। और देखिए हमने जो हमारा पीसेस था हमने इसको अच्छे तरीके से प्रेस कर लिया है। और हमने इस प्रेस करने के बाद इस तरीके से हमने रख लिया है। देखिए हमने इस तरीके से रखा है। अब आप लोग को हम सिल सिल कर दिखा दे रहे हैं, सिलाई कर कर अच्छे तरीके से समझा दे रहे हैं। देखिए हम इस तरीके से जो हमारा प्लेन वाला ब्लैक वाला पीस था ना, हम उसको इसके ऊपर रखेंगे। देखिए इस तरीके से हम सिलाई कर लेंगे और जो हमारा ये ब्लैक वाला पीस है वो बीच में रहेगा। देखिए इस तरीके से हम अच्छे तरीके से रख कर बराबर से सिलाई करेंगे। ये देखिए हमने सिलाई कर लिया है। ये हमारा बीच वाला पीस हो गया, मतलब पट्टी हो गया। और देखिए इस तरीके से हमने रखा था, इसको हम एक पीस लेंगे और सिलाई करेंगे अच्छे तरीके से आराम आराम से। ये देखिए हमने सिलाई कर लिया है और इस साइड भी हम ये वाला पीस सिलाई करेंगे। देखिए बराबर से अच्छे तरीके से हम बराबर से रखकर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए हमने इधर भी सिलाई लगा लिया है। ये हमारा दो पट्टी हो गया है, तैयार हो गया है। तीसरा भी हम सेम इसी तरीके से सिलाई करेंगे। देखिए इसके ऊपर जो हमारा है ना, हम इसको अच्छे तरीके से बराबर कर लेंगे पीसेस को और इसके ऊपर रखकर सिलाई करेंगे।
ये देखिए हमने इधर का सिलाई कर लिया है और ये जो हमारा येलो और ब्लैक वाला इस तरीके सा है वो बीच में रहेगा और जो हमारा इसके ऊपर रहेगा, देखिए इस तरीके से, और हमने सिलाई कर लिया है। ये देखिए हमारा ये तीसरा पट्टी तैयार हो गया है। ये देखिए हमारा तीसरा पट्टी तैयार हो गया। अब हम एक एक कर कर इसके ऊपर जॉइंट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे अच्छे तरीके से। जो हमारा सिलाई है ना, अच्छे तरीके से हम बराबर से करेंगे कि जो हमारा सिलाई है सिलाई पर रहना चाहिए, तभी हमारा डिज़ाइन अच्छे तरीके से आएगा। और जब इधर उधर होगा ना, हम खींच के जब सिलाई करते हैं तो अच्छे तरीके से हमारा डिज़ाइन आता नहीं है, तो देखने में भी नहीं अच्छा लगता है बेडशीट। देखिए हम इस तरीके से बराबर कर कर हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए हमने सिलाई लगा दिया है, हमने दो पट्टी को ज्वाइंट कर दिया है, देखिए इस तरीके से, और हम तीसरा पट्टी भी ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम रखकर तीसरा पट्टी भी ज्वाइंट कर देंगे। आराम आराम से सिलाई लगाएंगे कि इधर उधर ना हो, सिलाई सिलाई पर ही रहे। देखिए इस तरीके से। देखिए हमने सिलाई लगा लिया है, हमारा डिज़ाइन बनकर इस तरीके से कंप्लीट हुआ है। ये देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना इधर उधर का हम कटिंग कर देंगे इस तरीके से बराबर से, अच्छे तरीके से जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर कर निकाल देंगे चारों तरफ से। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इसी तरीके से हम एक्स्ट्रा कपड़ा पूरा हमने निकाल दिया है। अब इसको हम आप लोग को प्रेस कर कर तब दिखा दे रहे हैं। ये देखिए हमने प्रेस कर लिया है और ये डिज़ाइन हमारा बनकर इसी तरीके से कंप्लीट हुआ है। अब ये देखिए हम अगर पूरा बेडशीट बनाना चाहें या बेबी बेडशीट बनाना चाहें या कुछ भी बनाना चाहे, कुशन कवर या कुछ भी बनाना चाहे ना, तो कुशन कवर बनाना चाहे तो पट्टी आप लगा सकते हैं, ये बीच में रहेगा। अगर आप बेडशीट बनाना चाहे तो इसी तरीके का आप एक और मतलब इसी तरी-, इसी तरीके का आप मतलब डिज़ाइन तैयार करें और भी डिज़ाइन तैयार कर लीजिए और एक एक कर कर आप जॉइंट कर दीजिए। इसमें पट्टी नहीं लगेगा बेडशीट अगर आप बनाना चाहते हैं तो इसमें वो नहीं लगेगा पट्टी, और इसी तरीके से ये तैयार होगा। देखिए ये हमारा है कितना, ये हमारा बारह इंच चौड़ाई में है और बारह इंच लंबाई में है। इसी तरीके से आपको पीस तैयार कर लेना है और इसी तरीके से ज्वाइंट कर कर आपको डिज़ाइन बना लेना है और एक एक कर कर आप पूरे बेडशीट में तैयार कर लेंगे। और देखिए इस तरीके से स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इसी तरीके से आपका बेडशीट आएगा बनकर।
आप लोग बनाकर ज़रूर ट्राई करें, बहुत प्यारा भी लग रहा है, पूरा बेडशीट बन जाता है तो प्यारा लगता है। अब इसमें आपको पट्टी नहीं लगाना है, एक एक कर कर आपको जॉइंट कर देना है। बनाना बहुत आसान है, बहुत इजी है, जल्दी बन जाता है। आप लोग को अगर बनाना आता है तो बनाएं खुद, और नहीं बनाना आता है तो अगर आप हमसे बनवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट या मैसेज कर सकते हैं। I hope आप लोग को ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। अगर आप लोग को डिज़ाइन पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें, और जो मेरी वीडियो को पहली बार देखने चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो।